नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel PFP में। आज हम बात करने वाले हैं IGL के बारे में। स्टॉक में कंटिन्यूअसली वीकनेस देखने को मिल रही है, स्टॉक लगातार नीचे जाता हुआ नजर आ रहा है। ये स्टॉक 500 के भी ऊपर ट्रेड किया करता था, लेकिन यहाँ पर 420 के आसपास ही बार-बार रेजिस्टेंस फेस करता है और वापस 400 के नीचे आ जाता है। तो ऐसे में शेयर होल्डर्स के मन में एक सवाल आ जाता है कि और कितना Wait करना पड़ेगा, कितना यहाँ पर इंतजार करना पड़ेगा और क्या ये मौका है या फिर एक धोखा है, इसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। साथ ही साथ Telegram Channel को भी ज्वाइन कीजिए, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। आज ऑलरेडी तीन वीडियोस अपलोड हो चुके हैं। निफ्टी 50 में एक ऐसा स्टॉक है जो कि आप बाय ऑन डिप्स कर सकते हैं, धमाकेदार स्टॉक है, मार्केट लीडर है अपने सेगमेंट का, स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल्स वाला स्टॉक है, अच्छे प्राइस पे मिल रहा है। कौन सा स्टॉक है ये अगर जानना है, फंडामेंटल्स कैसे हैं ये जानना है तो वीडियो को रेफर कर सकते हैं। और एक स्मॉल कैप स्टॉक के बारे में बात की जिस पर आपको नज़र बनाकर रखनी चाहिए, ज़बरदस्त कंपनी है, अट्रैक्टिव वैल्यूएशन हमें यहाँ पर दिखाई देता है। कौन सा स्टॉक है वो भी आपको इसी वीडियो में पता चल जाएगा। और जी एम एम फोल्डर में लगातार हमें लोअर सर्किट देखने को मिल रही थी, लेकिन आज यहाँ पर अपर सर्किट में स्टॉक फ्रीज होता हुआ नजर आता है। तो आगे क्या स्ट्रैटेजी रखनी चाहिए, क्या Exit करना चाहिए या बने रहना चाहिए, उसके बारे में मैंने बात की है, तो इस वीडियो को भी आप रेफर कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं IGL एक लार्ज कैप कंपनी है जिसका मार्केट कैप 28,000 करोड़ के आसपास का है। लास्ट ट्रेडेड प्राइस है 391 रुपीज़, जो कि हमें 3% नीचे दिखाई दिया है। अगर बात करें यहाँ पर रिटर्न्स के प्रोफाइल के बारे में तो वन वीक में 3% नीचे है। वन मंथ के बारे में बात करें तो 2% नेगेटिव रिटर्न्स है। वन ईयर के बारे में बात करें तो 11% के आसपास के पॉजिटिव रिटर्न्स दिखाई दे रहे हैं। अगर बात करें फाइव ईयर्स के बारे में तो 324% के पॉजिटिव रिटर्न्स स्टॉक ने हमें बना कर दिए हैं। अगर बात करें इसके की मैट्रिक्स के बारे में तो आप देख पाएंगे पीई रेशियो है 21.92, जबकि सेक्टर का पीई 12.35 दिखाई देता है, तो सेक्टर के मुकाबले महंगा वैल्यूएशन है। अगर बात करें यहाँ पर प्राइस टू बुक रेशियो के बारे में तो वो है 5.11, जबकि सेक्टर का प्राइस टू बुक है 1.38, तो यहाँ पर भी ओवर वैल्यूएशन या फिर हम प्रीमियम वैल्यूएशन कह सकते हैं। और अगर बात करें डिविडेंड यील्ड के बारे में तो 0.71% की डिविडेंड यील्ड हमें यहाँ पर दिखाई देती है। सेक्टर का डिविडेंड है 3.98, तो आप देख पाएंगे यहाँ पर भी डिविडेंड यील्ड भी हमें यहाँ पर कम दिखाई देता है। अगर बात करें कंपनी के प्रोफाइल के बारे में तो जैसे नाम से ही पता चलता है, Indraprastha Gas Limited IGL is a city gas distribution company. The company's business consist of sale of natural gas. यहाँ पर कंपनी का फाइनेंशियल ट्रेंड भी देख लेते हैं तो आप देख पाएंगे कंपनी का फाइनेंशियल ट्रेंड लगातार ऊपर जाता हुआ नजर आता है, चाहे वो रेवेन्यू हो या प्रॉफिट हो, कहीं पर भी गिरावट देखने को नहीं मिल रही है। कंपनी ग्रोथ वाली कंपनी है, यहाँ पर इसका जो फोकस है ग्रोथ पर हमें दिखाई देता है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स भी देख लेते हैं। रेवेन्यू ग्रोथ इंडस्ट्री की है 7%, जबकि IGL की है 12.81%। मार्केट शेयर पिछले पाँच सालों में 4.66% से बढ़कर 6.08% हो चुका है, अच्छी बात है।
इंडस्ट्री की नेट इनकम है 25.1 परसेंट, जबकि IGL की है 22.75 परसेंट। यहाँ पर अलग अलग फाइनेंशियल ईयर्स को कंपेयर कर लेते हैं और हमें पता चलेगा कैसा परफॉर्मेंस इसका रहा है। तो आप देख पाएंगे अलग अलग फाइनेंशियल ईयर्स को अगर हम कंपेयर करते हैं तो पिछले फाइनेंशियल ईयर के मुताबिक अच्छा परफॉर्मेंस ही हमें यहाँ पर दिखाई देता है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें तो टोटल प्रमोटर होल्डिंग है 45 परसेंट, जिसमें से कुछ भी प्लेज नहीं है, तो टेंशन की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। म्यूचुअल फंड के पास है 8.01 परसेंट की होल्डिंग, डीआईआईएस के पास है 17.2 परसेंट की होल्डिंग, एफआईआईएस के पास है 22.29 परसेंट की होल्डिंग, अदर पार्टीज के पास यानी कि हमारे आप जैसे लोगों के पास है 15.49 परसेंट की होल्डिंग। IGL को लेकर एक नई न्यूज़ हमें आते हुए नजर आ रही है। आप देख पाएंगे record 2.72 lakh new PNG connections provided in financial year 20। तो आप देख पाएंगे इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड, तो IGL के लिए ये काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पर ये अच्छी न्यूज़ हमें दिखाई देती है, तो काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट्स हमें यहाँ पर दिखाई देता है। Fundamental Analysis में आगे बढ़ते हैं, कुछ और रेशियोज भी हमें यहाँ पर देख लेते हैं। ऑपरेटिंग मार्जिन का परसेंटेज है 21.75 परसेंटेज, नेट प्रॉफिट का मार्जिन का परसेंटेज है 16.88 परसेंट, जो कि पिछले साल के मुकाबले दोनों में हमें इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है, अच्छी बात है। अगर बात करें रिटर्न रेशियोज के बारे में तो आरओई है 23.31, जो कि पिछले साल से इंप्रूव हुआ है, अच्छी बात है। आरओसीई 24.53 है, जो कि पिछले साल से हमें थोड़ा सा नीचे आता हुआ नजर आता है। रिटर्न ऑन एसेट्स है 16.55, जो कि पिछले साल से इंप्रूव होता हुआ नजर आता है। अगर बात करें लिक्विडिटी रेशियोज के बारे में तो करंट रेशियो है 1.39, जबकि वो था 1.46। ये करंट रेशियो क्या होता है अगर आपको समझना है तो Fundamental Analysis की सीरीज आप देख सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। क्विक रेशियो है 1.36, अब देख पाएंगे क्विक रेशियो था 1.4 के आसपास, तो यहाँ पर हमें गिरावट देखने को मिल रही है। डेट टू इक्विटी रेशियो 0.0 है, यानी कि कंपनी पर बिल्कुल भी कर्जा नहीं है, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। फिलहाल हमें ऐसी ही कंपनीज में इन्वेस्ट करने के बारे में सोचना चाहिए जिस पर बिल्कुल भी कर्जा ना हो। अगर बात करें इंटरेस्ट कवरेज रेशियो के बारे में तो 173.72 है, जो कि पिछले साल से कम होता हुआ नजर आता है। एसेट टर्नओवर रेशियो है 85.96, 93.23 हमें देखने को मिला था, तो यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है, जो कि एक अच्छी बात नहीं है। इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो 126.8289 है, जो कि 113 था, तो यहाँ पर ग्रोथ देखने को मिलती है, अच्छी बात है। अगर बात करें ग्रोथ रेशियोज के बारे में तो 3 ईयर सीएजीआर सेल्स का परसेंटेज है 19.58 परसेंट, जो कि 22.93 परसेंटेज था, तो यहाँ पर ज़रूर गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन अगर प्रॉफिट पर एक बार नजर डालते हैं तो आप देख पाएंगे 30.17% प्रॉफिट हमें दिखाई देता है, जो कि 17.37 था, तो यहाँ पर अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही है, जो कि एक अच्छी बात है। डिविडेंड के बारे में बात करें तो कंपनी ने कंसिस्टेंटली डिविडेंड दिया है। आप देख पाएंगे 2004 से लेकर कंसिस्टेंटली कंपनी डिविडेंड देती आ रही है। 2020 में भी कंपनी ने डिविडेंड दिया है, यानी कि कंसिस्टेंटली कंपनी डिविडेंड देती है, थोड़ा सा देती है, बहुत ज़्यादा 5-6% का डिविडेंड यील्ड नहीं है, फिर भी कंसिस्टेंटली हमें डिविडेंड देती आ रही है कंपनी, जो कि एक अच्छी बात है। अगर बात करें स्प्लिट्स के बारे में तो ओल्ड फेस वैल्यू थी 10 रुपीज़ पर equity share, new face value जो चल रही है वो है 2 रुपीज़ पर इक्विटी शेयर। हमें स्प्लिट देखने को मिला था 2017 में और शेयर में अभी तक यहाँ पर कोई भी बोनस देखने को नहीं मिला है।
तो आप देख सकते हैं मार्केट क्रैश के पहले 520 के आसपास स्टॉक ट्रेड करा था, लेकिन उसके बाद भारी गिरावट मार्केट में देखने को मिली। 300 के आसपास स्टॉक ने सपोर्ट लिया और उसके बाद अच्छी खासी तेजी देखने को मिली थी। ऑलमोस्ट रिकवरी हमें दिखाई दे दी थी। 500 के ऊपर ये स्टॉक निकल चुका था, लेकिन उसके बाद यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है और आप देख पाएंगे कंटिन्यूसली स्टॉक हमें वीक होता हुआ नजर आता है। करंट सिचुएशन के बारे में बात करें तो फिलहाल ये स्टॉक सारे मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड करता हुआ नजर आता है। अगर बात करें यहाँ पर मनी फ्लो इंडेक्स के नंबर के बारे में तो मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 65.98, जो कि काफ़ी ज़्यादा फिलहाल तो हमें स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा है। अगर बात करें यहाँ पर इसके आरएसआई के नंबर के बारे में तो आरएसआई का नंबर है 42.31। आप देख पाएंगे आरएसआई के नंबर में हमें यहाँ पर कंपैरेटिवली वीकनेस देखने को मिल रही है, लेकिन आरएसआई का नंबर काफ़ी समय से इसी जोन में हमें ट्रेड करता हुआ नजर आता है। एमएसीडी के बारे में भी बात कर लेते हैं। एमएसीडी में जो क्रॉसओवर देखने को मिल रहा है, यहाँ पर हमें बियरिश क्रॉसओवर देखने को मिल रहा है। पिछले चार दिनों पहले हमें यहाँ पर बियरिश क्रॉसओवर देखने को मिला था, जो कि संकेत दे रहा है कि आगे आने वाले दिनों में गिरावट हो सकती है। बॉलिंजर बैंड के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे बॉलिंजर बैंड के लोअर बैंड के आसपास सपोर्ट लेने के बाद तेजी दिखाई दी, अपर बैंड के आसपास रेजिस्टेंस फेस किया, वापस गिरावट आई, लोअर बैंड के आसपास वापस सपोर्ट लिया, वापस ऊपर गया, अपर बैंड के आसपास रेजिस्टेंस फेस किया और वापस स्टॉक हमें नीचे आता हुआ नजर आता है। और फिलहाल लोअर बैंड का लेवल कैलकुलेट होकर आता है 384 का लेवल, मीडियन है 404 का लेवल, अपर बैंड है 424 के आसपास का लेवल। पिवट पॉइंट्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर पिवट लेवल कैलकुलेट होकर आता है 399 का लेवल, जिससे स्टॉक हमें नीचे ट्रेड करता हुआ नजर आता है। रेजिस्टेंस की बात करें तो 418 का पिवट रेजिस्टेंस फेस करना पड़ा स्टॉक को, उसके ऊपर क्लोजिंग एक बार दी जरूर थी, लेकिन यहाँ पर स्टॉक सस्टेन नहीं हो पाया और वापस गिरावट देखने को मिली। अगर बात करें यहाँ पर इसके सपोर्ट्स के बारे में तो आप देख पाएंगे 375 का सपोर्ट दिखाई देता है, उससे भी नीचे जाए तो 357 का सपोर्ट भी हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब चलते हैं ऑल टाइम चार्ट पर, जहाँ पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगा, जिससे हमें पता चलेगा स्टॉक ने कैसी मूवमेंट बना कर दी है। तो आप देख पाएंगे ओवरऑल धमाकेदार स्टॉक रहा है, मल्टी बैगर रिटर्न्स इसने हमें बना कर दिए हैं। कभी भी ज़्यादा स्टॉक में डीप करेक्शन भी देखने को नहीं मिला है। जब भी स्टॉक में हमें करेक्शन देखने को मिल रहा है तो 20 मंथ्स ईएमए के आसपास स्टॉक सपोर्ट लेता है और वापस हमें तेजी कंटिन्यू रहते हुए भी नजर आती है। और जब मार्केट में हमें क्रैश देखने को मिला था तब 50 मंथ्स का EMA as a strong support दिखाई दिया था और वो लेवल फिलहाल कैलकुलेट होकर आता है 310 के आसपास का लेवल। और आप देख पाएंगे जो 20 मंथ्स का EMA as a strong resist strong support हमें दिखाई देता है, वो लेवल के आसपास ही फिलहाल स्टॉक ट्रेड कर रहा है। आप देख पाएंगे करंट मार्केट प्राइस के आसपास ही हमें 20 मंथ्स का ईएमए भी दिखाई देता है। और यहाँ पर जो कैंडल्स बनती हुई नजर आ रही है, पिछले चार महीनों से जितनी भी कैंडल्स बन रही है सब की सब यहाँ पर बियरिश सिग्नल दे रही है। और यहाँ पर आपको मैंने पहले भी आपको रेकमेंड किया था कि यहाँ पर 450 के आसपास बाइंग नहीं करनी चाहिए। 400 पर अगर आप बाइंग करते हैं तो आपको अच्छा वैल्यूएशन मिलेगा, क्योंकि 450 500 का लेवल जो था तब यहाँ पर पी वैल्यूएशन पीबी वैल्यूएशन काफ़ी ज़्यादा महंगा दिखाई देता था और कंपेरेटिवली 400 के आसपास इसका जो वैल्यूएशन था काफ़ी ज़्यादा हमें कम होता हुआ नजर आता है, रीजनेबल वैल्यूएशन आता हुआ नजर आता था। और यहाँ पर जो टेक्निकल इंडिकेटर्स थे वो भी हमें यहाँ पर बेयरिश संकेत दे रहे थे। अगर आप भी टेक्निकल इंडिकेटर्स को समझना चाहते हैं तो Technical Analysis की प्लेलिस्ट देख सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है।
तो अगर बात करें क्या ये मौका है या धोखा है, तो जिस हिसाब से इसके फंडामेंटल्स दिखाई दे रहे हैं, जो न्यूज़ हमने पढ़ी और साथ ही साथ यहाँ पर जो ग्रोथ दिखाई दे रही है, वो हिसाब से डेफिनेटली ये एक मौका है। अगर गिरावट देखने को मिलती है तो यहाँ पर बाय एंड डिप्स करना चाहिए, लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा शेयर है, इसे अपने Portfolio में ऐड किया जा सकता है। और साथ ही साथ अगर आप अपना Portfolio हमसे रिव्यू करवाना चाहते हैं तो उसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो यहाँ पर अगर बात करें लेवल्स के बारे में, तो यहाँ पर आप देख पाएंगे जो अभी फिलहाल हमें रेजिस्टेंस के तौर पर जो लेवल दिखाई देता है वो है फोर ट्वेंटी से करके फोर ट्वेंटी फाइव का रेजिस्टेंस। बार बार स्टॉक इसी लेवल पर आता है और वापस रेजिस्टेंस फेस करता है, स्टॉक हमें नीचे आता हुआ नजर आता है। और सपोर्ट के बारे में बात करें तो थ्री एटी के आसपास का जो सपोर्ट है वो एज ए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट फिलहाल हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि थ्री सेवेंटी फाइव से थ्री एटी का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हमें दिखाई दे सकता है। अगर वो लेवल टूट जाता है तो हमें थ्री सिक्सटी के लेवल्स भी दिखाई दे सकते हैं। लेकिन मेरा मानना है कि एज अ अपॉर्चुनिटी लेना है और लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पर ऐड करना है। अगर आपने ऊपर पोजीशन बनाकर रखी है, लॉस में चल रहे हैं, तो यहाँ पर बने रहिए, समय जरूर लग सकता है, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए रखेंगे, अच्छा स्टॉक है, लॉन्ग टर्म में आपको अच्छा मुनाफा बनाकर दे सकता है। नीचे पोजीशन बनाकर रखिए अगर आप प्रॉफिट में चल रहे हैं, लॉन्ग टर्म के लिए लिया है तो कंटिन्यू होल्डिंग कीजिए, लेकिन अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो थ्री एटी का लेवल बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर ये सपोर्ट टूटता है तो और भी गिरावट देखने को मिल सकती है। और बात करें फ्रेश बाइंग के बारे में, तो मेरा मानना है अच्छा समय है जब यहाँ पर एक्यूमुलेट करना चाहिए। थ्री एटी से थ्री नाइन्टी का जोन काफ़ी अच्छा सपोर्ट हमें यहाँ पर दिखाई दिया है, तो यहाँ पर एक्यूमुलेट करिए। ये सपोर्ट पहला सपोर्ट है तो यहाँ पर एक्यूमुलेशन किया जा सकता है। लेकिन जो दूसरे सपोर्ट का Wait करना चाहते हैं तो 360 का दूसरा सपोर्ट यहाँ पर हमें दिखाई देता है। 360 से करके 375 के आसपास 370 का जो लेवल है वो काफ़ी अच्छा लेवल है जहाँ पर आप बाइंग के बारे में सोच सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.